नमस्कार, MP News की इस खास पेशकश में एक बार फिर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश के ये विधानसभा चुनाव वाकई में बहुत दिलचस्प हैं, क्योंकि बड़े-बड़े राजनीतिक विश्लेषक ये नहीं अब तक बता पा रहे हैं कि आखिर सरकार किसकी बनने वाली है और किसके सर पर जीत का सेहरा बंधने वाला है और कौन इस विधानसभा में प्रवेश पाने वाला है। आज हम बात करते हैं इंदौर की विधानसभा सीट क्रमांक 5 की, जहां, जहां एक और बीजेपी ने अपने पुराने चेहरे महेंद्र हार्डिया पर भरोसा जताया था, तो वहीं कांग्रेस ने एक एक्सपेरिमेंट करते हुए सत्यनारायण पटेल को यहां से उम्मीदवार बनाया था। दोनों ही चेहरों ने बहुत पसीना भी बहाया है और क्षेत्र के मुद्दों को जनता के बीच उठा कर ले गए हैं, लेकिन किस पर जनता ने भरोसा जताया है और किसके साथ है जनता का विश्वास, इसका फैसला 11 दिसंबर को वोटों की गिनती के साथ होगा। लेकिन उससे पहले चुनावी कहानी क्या कहती है और कैसे चुनावी कहानी के अलग-अलग रंग यहां पर संकेतों ही संकेतों में बहुत सारे परिणाम साफ कर देते हैं। तमाम जानकारियों के लिए हम चलते हैं MP News के संवाददाता राहुल पटेल के पास। राहुल, बताइए विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 5 की चुनावी कहानी क्या कहती नजर आती है?
जी निश्चित तौर पर महेंद्र जी, जो पाँच नंबर का क्षेत्र है विधानसभा मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी कहा जाता है। यहाँ से करीब तीन लाख तीस हज़ार वोटर हैं, तीन लाख सड़सठ हज़ार वोटर, जो कि पूरे मध्य प्रदेश में वोट के लिहाज से सबसे बड़ी विधानसभा मानी जाती है। यहाँ पर वही जो बात है कि महेंद्र हार्डिया जो बाबा के नाम से मशहूर है, लगातार 2003 से चुन के आ रहे हैं। वहीं सत्यनारायण पटेल पर पार्टी ने एक बार और दाव लगाया है, चूंकि उन्नीस सौ अंठानवे में विधायक बने थे और इसी क्षेत्र से कांग्रेस का किला फतेह करने पर उनको कामयाबी हासिल हुई थी। अगर वोटों के लिहाज से बात करें तो पिछली बार अगर हम बात करें तो पंकज संघवी से क्लोज फाइट में जो है वो जीते थे महेंद्र हार्डिया, चौदह हज़ार चार सौ अठारह वोट की उनकी जीत थी। वहीं इस बार की बात करें तो मत प्रतिशत और कहीं इशारा कर रहा है और इशारा यह है कि 65.22 प्रतिशत इस बार मतदान रहा। पिछली बार की हम बात करें तो 66.85 परसेंट मतदान रहा था, इस बार 1.63 प्रतिशत कम रहा। मैं यानी कि अगर हम बात करें तो बहुत जो दो परसेंट करीब की जो गिरावट आई है ये बहुत कुछ इशारा करती है। वहीं अगर हम जातिगत समीकरणों की बात करें, मैं इसलिए इस बात का जिक्र कर रहा हूं कि यहाँ पर जातिगत और जो धर्मवाद की जो राजनीति है वो अपने चरम पर रहती है। सत्तर हज़ार वोट कहीं ना कहीं यहाँ पर एक मुस्लिम के वोट बैंक है जो कांग्रेस को ऐसा लगता है कि ये सीधे हमारी झोली में आएंगे। वहीं अगर हम दो तीन से लगातार जो भारतीय जनता पार्टी को जीत मिल रही है, तो महेंद्र हार्डिया भी इस चीज़ को लेकर आश्वस्त है। यहाँ पर जो सबसे बड़े जो मुद्दे महेंद्र जी निकल के आए हैं वो है कि जो सड़क से जो संबंधित जो परेशानियां हैं लगातार रही है, वो बिजली के मुद्दों में भी कहीं ना कहीं परेशानी नज़र आई है। तो ये जो समीकरण मुद्दों की बात करें तो इतने खास बड़े मुद्दे नहीं थे, लेकिन जो, जो दिलचस्प बात थी कि पंकज पंकज संघवी का साथ सत्यनारायण पटेल को मिला और कहीं ना कहीं वो एक और एक ग्यारह हुए, तो इस बार ये फैक्टर भी बड़ा इस पर काम करते हुए नजर आएगा।
चलिए, तो कुल मिलाकर कहा यह जा सकता है कि इंदौर की विधानसभा सीट क्रमांक पांच में बहुत सारे यूं तो रोचक मुद्दे थे, जहां एक और अवैध कॉलोनियों का मुद्दा यहां पर बीजेपी की सरकार में गरमाया था, तो वहीं कांग्रेस ने नए चेहरे को मैदान में उतारकर पुराने तमाम राजनीतिक समीकरणों को धोकर रख दिया। लेकिन वो कौन से ऐसे स्टार चेहरे रहे जिन्होंने इंदौर की इस विधानसभा सीट में बहुत हद तक जोर भी लगाया और अपनी अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए जीत का रास्ता वो यहाँ पर तय करके गए? तो जरा इन तमाम जानकारियों को भी राहुल जनता तक, हमारे दर्शकों तक पहुंचा दीजिए।
बिल्कुल, पांच नंबर में भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े स्टार प्रचारक सीएम Shivraj Singh Chouhan ने जनसभा को संबोधित किया और महेंद्र हार्डिया के पक्ष में पूरा माहौल बनाया। और वहीं अगर हम कांग्रेस की बात करें तो Jyotiraditya scindia ने वही ताबड़तोड़ अपने तल्ख तेवरों से भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा और साथ में राज बब्बर ने अपनी जो बेबाक तरीका है उनका भाषणबाजी करने का और तल्ख तेवरों के साथ में उन्हें ताबड़तोड़ भारतीय जनता पार्टी पर हमले किए थे। ये वही राज बब्बर हैं जो अब लगातार अपने बयानों से सुर्खियों में बने रहते हैं। वहीं दिग्विजय सिंह ने और नगमा ने भी अपनी अपनी जनसभाओं को संबोधित करके सत्यनारायण पटेल के पक्ष में माहौल बनाया था। और इस प्रकार जो ये स्टार प्रचारक के लिहाज से भी अगर बात करें तो इसमें सत्यनारायण पटेल के साथ में काफ़ी जो स्टार प्रचारकों की एक लंबी फौज है वो कहीं ना कहीं क्षेत्र में उनके साथ में कूच करते हुए नजर आई। तो वहीं कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो दोनों ही जो पार्टियां हैं अठारह हज़ार वोट समथिंग से अपनी जीत के प्रति आश्वस्त नजर आ रही है। और समीकरणों की यदि हम बात करें स्टार प्रचारकों के साथ साथ तो इसमें कांग्रेस बात करें तो कांग्रेस मुस्लिम वोटों की, क्योंकि यहाँ बाहुल्य सत्तर हज़ार वोट है, उसको लेकर कहीं ना कहीं उत्साहित है। तो दूसरी ओर अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो जो उनके पार्षद हैं मौजूदा, उनका लगातार क्षेत्र में जनसंपर्क अच्छा है। तो वहीं प्रणव मंडल, आशा सोनी, दिलीप सोनी, सूरज खैरव, इनके अलग अलग जो पार्षद हैं इनके क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी बड़ी आस की निगाह से देख रही है कि यहाँ से हमें एक मुश्त वोट आएगा और लीड लेंगे। बहरहाल यहाँ पर मैं आपको आखिरी में बताते चलता हूँ कि राह इतनी आसान नहीं है इस बार, चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने वही एक चेहरे पर तरजीह दी है जो लगातार वहां से विधायक चुनते आ रहे हैं, वहीं कांग्रेस ने एक चेहरे को दिया है जो ऑलरेडी एक बार कांग्रेस की तरफ से चुनाव जीत चुके हैं।
बड़ी ही विधानसभा है, बराबरी की टक्कर है, कुछ भी हो सकता है, पसोपेश में है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्योंकि जो मतदान है परसेंट है बहुत कुछ इशारा कर रहा है।
चलिए, ऊंट किस करवट बैठेगा और किसका पलड़ा होगा भारी, ये जरूर 11 तारीख को साफ होगा। लेकिन उससे ठीक पहले विधानसभा सीट क्रमांक 5 की कहानी जो है, ये चुनावी कहानी राजनीति के विभिन्न रंगों को जहां एक और हमें दिखाती है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के लिए सीट कितनी अहम है और बीजेपी आखिर क्यों इस सीट को हाथ से जाने नहीं देना चाहती, ये तमाम समीकरणों की कहानी को भी साफ कर देती है। बहरहाल जनता ने किस पर भरोसा दिखाया है और किस पर दिखाया है विश्वास, इसका फैसला 11 दिसंबर की तारीख को होगा और आखिर कौन विधानसभा में एक बार फिर सदस्य बनकर इसमें प्रवेश पाएगा, इसका फैसला भी जनमत के साथ सामने आ जाएगा। MP News की इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। अगली बार फिर हाजिर होंगे एक और नई विधानसभा सीट की चुनावी कहानी लेकर और राजनीति और चुनाव से जुड़े तमाम रंग हम अनूठे अंदाज में अपने दर्शकों तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल दीजिए इजाजत और ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए MP News. नमस्कार।